Hello guys, Khan medical lecture channel में आपका स्वागत है। मैं सैफ खान, रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट, फिर से हाजिर हूँ आपकी सेवा में। गाइस, आज बात करेंगे सभी तरह की antibiotic tablets के बारे में। वो antibiotic tablet जो सबसे ज़्यादा यूज़ होती है, सबसे ज़्यादा डॉक्टर इसे लिखते हैं, वो कौन कौन सी antibiotic tablet है, किस किस काम में आती है, किस किस बीमारी में दी जाती है, सारी जानकारी आपको मिलने वाली है। तो गाइस, सबसे पहली हमारी टेबलेट आती है क्लेवाम 625। आप देख सकते हैं क्लेवाम 625 बहुत ज़्यादा यूज़ में ली जाती है। आजकल डॉक्टर बहुत ज़्यादा इसको रिकमेंड कर रहे हैं। इसके अंदर अगर हम कॉम्बिनेशन की बात करें, इसमें क्या पाया जाता है, क्या कंटेंट होता है इसके अंदर, तो इसके अंदर होता है amoxycillin एंड पोटेशियम क्लेवोनेट। और इसके हम बात कर लेते हैं यूज़ के बारे में कि कब कब दिया जाता है, किस किस परेशानी में दी जाती है। तो इसका जो यूज़ होता है वो होता है एयर इन्फेक्शन, मतलब कान का संक्रमण। अगर कान में इन्फेक्शन हो जाता है तो उसमें ये दिया जाता है, दी जाती है टेबलेट। या फिर आई इन्फेक्शन, आँखों में इन्फेक्शन हो जाता है, आँखों का संक्रमण में ये दी जाती है। दोस्तों, संक्रमण का मतलब होता है इन्फेक्शन। या फिर लंग इन्फेक्शन, फेफड़ों का संक्रमण, किसी भी व्यक्ति के फेफड़ों में अगर संक्रमण हो जाता है, फेफड़ों में कमी आ जाती है, तब भी इसको दिया जाता है। या फिर इंजरी, इंजरी मतलब चोट, अगर किसी के चोट लग जाती है, घाव हो जाता है, तो उस घाव को भरने का काम भी ये medicine करती है। तो ये इसके मल्टीपल यूज़ होते हैं। और इसकी अगर हम डोज की बात कर लें, कितनी मात्रा में दे इसे देना है, तो अगर कोई एडल्ट है, जवान इंसान है, तो उसे वन टेबलेट बीडी, मतलब एक टेबलेट दिन में दो बार हम दे सकते हैं। और अगर कोई चिल्ड्रन है, बच्चा है, तो उसे हम हाफ टेबलेट बीडी, मतलब दिन में दो बार हाफ टेबलेट आधी आधी दिन में दो बार दे सकते हैं। तो इस तरह से इसको इस्तेमाल में लिया जाता है। फिर हमारी अगली टेबलेट आती है सिप्लॉक्स 500 टेबलेट। दोस्तों, आप देख सकते हैं ये सिप्लॉक्स 500 जो कि सिप्ला कंपनी द्वारा बनाई जाती है। इसके अंदर की अगर हम कॉम्बिनेशन की बात करें कि इसमें क्या पाया जाता है, तो इसके अंदर सिप्रोफ्लोक्सासिन साल्ट होता है। और इसके अगर हम यूज़ की बात करें कि कब इस्तेमाल में ली जाती है ये, तो ये जो है टाइफाइड फीवर, मतलब मियादी बुखार जो होता है, टाइफाइड बुखार, उसमें दी जाती है। या फिर स्किन इन्फेक्शन, त्वचा में कोई संक्रमण हो जाता है, खाल में कोई इन्फेक्शन हो जाता है, तब दी जाती है। या फिर इन्फ्लामेशन, अगर शरीर में हमारी बॉडी पे कहीं भी सूजन हो जाती है किसी वजह से, तो सूजन को उतारने का काम ये करती है। या फिर जॉइंट इन्फेक्शन, हड्डियों के जॉइंट जो होते हैं, कोहनी घुटने के जॉइंट, इसके अंदर अगर इन्फेक्शन हो जाता है तो उस इन्फेक्शन को दूर करने का काम भी ये करती है। अब इसकी हम डोज की बात कर लेते हैं कि कितनी मात्रा में दी जाती है। तो अगर कोई एडल्ट है, जवान इंसान है, अट्ठारह साल से ऊपर है, तो उसको एक टेबलेट बीडी दिन में दो बार, मतलब एक टेबलेट सुबह और एक टेबलेट शाम को हम दे सकते हैं। और अगर कोई बच्चा है बारह तेरह चौदह साल का है, तो उसे हम हाफ टेबलेट बीडी, मतलब आधी टेबलेट दिन में दो बार, आधी सुबह और आधी शाम हम दे सकते हैं। इस तरह से इसको इस्तेमाल में लिया जाता है। फिर अगली टेबलेट आती है हमारी ज़ीफ़ी।
टू हंड्रेड देख सकते हैं आप ज़ीफी two hundred F D C company द्वारा बनाई जाती है। काफ़ी पॉपुलर टैबलेट है, ये भी बहुत ज़्यादा यूज़ में ली जाती है। इसके अंदर के अगर हम कॉम्बिनेशन की बात करें कि इसमें क्या पाया जाता है तो इसके अंदर होता है सिफेक्सिम सिफेक्सिम कंटेंट होता है इसके अंदर। और इसके अगर हम यूज़ की बात करें कब इस्तेमाल की जाती है ये तो ये दी जाती है बोन इन्फेक्शन मतलब हड्डी में संक्रमण हो जाता है, किसी के भी हड्डी के अंदर अगर इन्फेक्शन हो जाता है, किसी की भी भी तब इसको दिया जाता है, या फिर टाइफाइड फीवर, मियादी बुखार हो जाता है, तब भी इसको हम देते हैं, या फिर स्किन इन्फेक्शन, त्वचा में संक्रमण हो जाता है, तब हम इसे देते हैं, या फिर किडनी इन्फेक्शन, गुर्दे में संक्रमण हो जाने पर भी हम इसको इस्तेमाल में लेते हैं। इसकी अगर हम डोज की बात करें कि कितनी मात्रा में देनी चाहिए तो एडल्ट है तो उसको एक tablet T D S T D S का मतलब होता है दिन में तीन बार हम एक एक tablet दे सकते हैं। और अगर कोई बच्चा है तो उसे हाफ tablet टीडीएस दिन में तीन बार हाफ हाफ दे सकते हैं, मतलब तीन टुकड़े हम दिन में एक एक टुकड़ा तीन बार दे सकते हैं। फोर सिक्स हंड्रेड tablet जो होती है काफ़ी पॉपुलर antibiotic tablet है। इसके अंदर का अगर हम कॉम्बिनेशन की बात करें तो इसके अंदर लेंजोलॉइड होता है, लेंजोलॉइड से इसके अंदर कंटेंट होता है। और इसके अगर हम यूज़ की बात करें कि कब इसको इस्तेमाल में लिया जाता है, इस्तेमाल कब की जाती है, तो नमूनिया, अगर किसी को नमूनिया हो जाती है ठंड लगने की वजह से, किसी भी व्यक्ति को नमूनिया, तब इसको इस्तेमाल में लिया जाता है। या फिर स्किन इन्फेक्शन, त्वचा में संक्रमण हो जाता है तब इसको जो है लिया जाता है इस्तेमाल में। या फिर हेड इंजरी, सिर की चोट, अगर सिर में चोट लग जाती है तब भी इसको इस्तेमाल में लिया जाता है। और इसका नेक्स्ट काम होता है यूटीआई इन्फेक्शन, मतलब यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, मूत्र नली में अगर संक्रमण हो जाता है किसी भी व्यक्ति के तब भी इसको दिया जाता है। अब इसकी डोज के बारे में बात कर लेते हैं कि कितनी मात्रा में देनी है, ये देनी चाहिए। तो अगर कोई एडल्ट है तो उसको एक tablet ओडी, मतलब एक tablet दिन में एक बार हम दे सकते हैं जवान को। और कोई अगर बच्चा है बारह तेरह चौदह साल का है, दस साल, बीडी मतलब दिन में दो बार। बड़े व्यक्ति को तो दिन में एक बार देनी है पूरी tablet, लेकिन अगर कोई बच्चा है तो उसे हाफ tablet दिन में दो बार हम दे सकते हैं। ये भी काफ़ी पॉपुलर antibiotic tablet होती है। फिर नेक्स्ट आती है हमारी सेफाकाइंड tablet. ये भी बहुत ज़्यादा यूज़ में ली जाती है, बहुत अच्छी antibiotic होती है, काफ़ी सुपेरियर है ये। और इसके अंदर अगर हम कॉम्बिनेशन की बात करें कि इसके अंदर क्या होता है, तो इसके अंदर सिफोरोक्सिम होता है, सिफोरोक्सिम जो कि बहुत हाई antibiotic माना जाता है। और इसके यूज़ की हम बात करें कि कब इस्तेमाल में ये ली जाती है, कब इस्तेमाल की जाती है, तो हेड इंजरी, अगर किसी के सर में चोट लग जाती है, बहुत गहरी चोट होती है, घाव गहरा होता है, तो उस चोट को जल्दी से जल्दी भरने का काम ये करती है।
या फिर थ्रोट स्वेलिंग। थ्रोट स्वेलिंग का मतलब गले में सूजन, अगर किसी के गले में सूजन हो जाती है कुछ खा पी लेने की वजह से किसी भी इंसान के, तो तब भी ये दी जाती है। सूजन को उतारने में काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होती है। या फिर आई इन्फेक्शन, आँखों में संक्रमण, अगर किसी के आँखों में इन्फेक्शन हो जाता है तब भी इस्तेमाल में ली जाती है। या फिर लंग इन्फेक्शन, फेफड़ों में संक्रमण हो जाने पर भी इसको इस्तेमाल में लिया जाता है। और इसकी अगर हम डोज की बात करें कितनी मात्रा में ये दी जाती है, तो अगर कोई एडल्ट है, जवान इंसान है, तो उसे एक टेबलेट बीडी, एक टेबलेट हम दिन में दो बार दे सकते हैं। और अगर कोई बच्चा है तो उसे हाफ टेबलेट बीडी, मतलब आधी टेबलेट, आधी आधी टेबलेट दिन में दो बार हम दे सकते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर टेबलेट है। फिर नेक्स्ट हमारी antibiotic tablet आती है मेट्रोजिल 400 टेबलेट। आप देख सकते हैं मेट्रोजिल 400 टेबलेट होती है इस तरह की। और इसके अंदर जो कॉम्बिनेशन होता है वो होता है मेट्रोनिडाजोल। मेट्रोनिडाजोल होता है, काफ़ी अच्छी antibiotic होती है। और इसके अगर हम यूज़ की बात करें कि कब इस्तेमाल की जाती है, तो ये करी जाती है गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल इन्फेक्शन। दोस्तों गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल इन्फेक्शन का मतलब होता है उल्टी दस्त अगर किसी को लग जाते हैं तब ये दी जाती है। या फिर यूटीआई इन्फेक्शन, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, इसका मतलब मूत्र नली में अगर संक्रमण हो जाता है, पेशाब की नली में, तब ये दी जाती है। या फिर सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज़, दोस्तों सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज़ मतलब अगर किसी को सेक्स से संबंधित कोई बीमारी है तब भी ये दी जाती है। या फिर बोन इन्फेक्शन, हड्डी में संक्रमण हो जाता है, किसी की हड्डियों में इन्फेक्शन हो जाता है, तब भी ये इस्तेमाल में ली जाती है। और इसकी अगर हम डोज की बात करें कि कितनी मात्रा में में ये दी जाती है, तो अगर कोई एडल्ट है तो उसे एक टेबलेट T D S, T D S का मतलब होता है दिन में तीन बार हम जो है एक एक, एक टेबलेट दे सकते हैं एडल्ट इंसान को। और अगर कोई बच्चा है तो उसे एक टेबलेट ओडी, दिन में एक बार हम एक टेबलेट दे सकते हैं। तो इस तरह से ये यूज़ में ली जाती है। फिर आती है गुडसेफ प्लस टेबलेट। ये भी काफ़ी ज़्यादा यूज़ में आने वाली antibiotic tablet होती है, बहुत ज़्यादा डॉक्टर इसको रिकमेंड करते हैं। इसके अंदर जो कॉम्बिनेशन होता है वो होता है सिफोडॉक्सिम एंड ऑफ्लॉक्सासिन, दो कॉम्बिनेशन होते हैं इसके अंदर। और इसका जो यूज़ होता है, इस्तेमाल इसको किया जाता है, वो किया जाता है टाइफाइड बुखार में, मतलब मियादी बुखार जो होता है उसमें इस्तेमाल में लिया जाता है। या फिर साइनाइटिस, मतलब साइनाइटिस का मतलब होता है नज़ला ज़ुकाम में इसको लिया जाता है। जब किसी को भी अचानक से एकदम से मौसम बदलने से खांसी ज़ुकाम हो जाता है तो उसको साइनाइटिस बोलते हैं। साइनाइटिस में भी इसको इस्तेमाल में लिया जाता है। और तीसरा इसका काम होता है यूटीआई इन्फेक्शन, मतलब मूत्र नली में अगर संक्रमण हो जाता है, पेशाब की नली में इन्फेक्शन हो जाता है, तब भी इस्तेमाल में ली जाती है। और इसकी अगर हम डोज की बात करें कितनी मात्रा में दी जाती है, तो अगर कोई एडल्ट है, जवान इंसान है, अट्ठारह साल से ऊपर है उम्र, तो उसको एक टेबलेट बीडी, मतलब एक टेबलेट दिन में दो बार हम दे सकते हैं। और अगर कोई बच्चा है तो उसको हाफ टेबलेट टीडीएस, मतलब आधी टेबलेट, आधी आधी टेबलेट दिन में तीन बार हम दे सकते हैं। काफ़ी अच्छी टेबलेट ये होती है। फिर नेक्स्ट आती है और नेक्स्ट और लास्ट टेबलेट हमारी आती है वाइब्रामाइसिन हंड्रेड। वाइब्रामाइसिन हंड्रेड आप देख सकते हैं, इस तरह की पैकेजिंग में आती है। इसके अंदर जो कॉम्बिनेशन होता है वो डॉक्स डॉक्सीसाइक्लिन होता है और इसका जो यूज़ होता है वो होता है एक्ने, मुहासे, अगर किसी के दाने निकलते हैं, मुहासे होते हैं, तब ये इस्तेमाल में ली जाती है। या फिर नमूनिया, अगर किसी को नमूनिया हो जाती है तब भी इस्तेमाल में ली जाती है। या फिर लंग इन्फेक्शन, फेफड़ों में संक्रमण हो जाता है तब भी इसको इस्तेमाल में लिया जाता है। काफ़ी पॉपुलर टैबलेट होती है ये। और इसके अगर हम डोज की बात करें तो एडल्ट को ये वन टैबलेट टीडीएस, मतलब दिन में तीन बार एक टैबलेट हम दे सकते हैं, एक एक टैबलेट। और अगर कोई बच्चा है तो उसे वन टैबलेट बीडी, मतलब दिन में दो बार एक एक टैबलेट हम दे सकते हैं। तो इस तरह से ये यूज़ में ली जाती है।